So hello friends, welcome to study news. आज हम बात करेंगे एक बहुत ही खूबसूरत देश न्यूजीलैंड की। लगभग 50 लाख आबादी वाला ये देश एक आइसलैंड कंट्री है। इस देश का क्षेत्रफल लगभग दो लाख अड़सठ हज़ार किलोमीटर स्क्वायर है। आइलैंड कंट्री लिस्ट में ये क्षेत्रफल के हिसाब से पाँचवें स्थान पर आता है। ये देश व्यूज़ वाइज बहुत ही खूबसूरत है। इस वीडियो में आप इस देश के इतिहास, कल्चर, बायोडाइवर्सिटी से लेकर इस देश के जियोग्राफी के बारे में भी जानेंगे। So let's start. New Zealand दक्षिणी पश्चिमी प्रशांत महासागर का एक देश है। इसमें दो मुख्य लैंडमास शामिल हैं, जिसमें North Island है और South Island है और लगभग 600 छोटे द्वीप हैं, जो कुल दो लाख अड़सठ हज़ार इक्कीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल को कवर करते हैं। न्यूजीलैंड तस्मान सागर के पार ऑस्ट्रेलिया से लगभग 2000 किलोमीटर पूर्व में और New Caledonia, Fiji और Tonga के द्वीपों से 1000 किलोमीटर के दूर है। न्यूजीलैंड की राजधानी Wellington है और इसका सबसे अधिक आबादी वाला शहर Auckland है। चलिए मैप में भी देख लेते हैं। ये है हमारा भारत, इससे साउथ ईस्ट में जाएंगे ये है Australia और इससे थोड़ा सा साउथ ईस्ट में जाने पर तस्मान सागर के ईस्ट में ये है न्यूजीलैंड और ये है North Island और ये है South Island और ये है न्यूजीलैंड की राजधानी Wellington और इस जल संधि को कहते हैं कुक जल संधि और इसके छोटे बड़े छोटे छोटे आइलैंड इधर 600 आइलैंड्स आपको मिल जाएंगे। न्यूजीलैंड के द्वीप इंसानों द्वारा बसाए जाने वाले आखिरी द्वीपों में से एक है। लगभग 1280 और 1350 ईस्वी के बीच पोलिनेशियन ने द्वीपों में बसना शुरू किया और फिर एक विशिष्ट माओरी संस्कृति विकसित हुई। पोलिनेशिया ओशेनिया का एक उपक्षेत्र है जिसके अंतर्गत मध्य और दक्षिणी प्रशांत महासागर में फैले लगभग 1000 द्वीपों का एक बड़ा समूह होता है। पोलिनेशियंस के बाद 1642 ईस्वी में डच खोजकर्ता एबेल तस्मान न्यूजीलैंड देखने वाले पहले यूरोपीय बने। इसके बाद 1840 में यूनाइटेड किंगडम और माओरी प्रमुखों के प्रतिनिधियों में वतांगी की संधि पर हस्ताक्षर हुए, जिसके कारण वहाँ पर ब्रिटिश साम्राज्य स्थापित हुआ। इसके बाद 1907 तक यह ब्रिटिश साम्राज्य का एक उपनिवेश देश बना रहा। न्यूजीलैंड 1907 में एक प्रभुत्व राष्ट्र बना, लेकिन 1947 में इसे पूर्ण वैधानिक स्वतंत्रता प्राप्त हुई।
आज के समय देखा जाए तो न्यूजीलैंड में लगभग पाँच मिलियन की आबादी का अधिकांश हिस्सा यूरोपीय मूल का है और स्वदेशी माओरी सबसे बड़े अल्पसंख्यक बनकर रह गए हैं। और इसके बाद एशियाई और प्रशांत द्वीप के समूह आते हैं। यह चीज़ यह दर्शाता है कि न्यूजीलैंड की संस्कृति मुख्य रूप से माओरी और शुरुआती ब्रिटिश के बसने से उत्पन्न हुई थी। न्यूजीलैंड की नेशनल लैंग्वेज इंग्लिश है और यहाँ पर अंग्रेजी, माओरी और न्यूजीलैंड साइन लैंग्वेज बोली जाती है। रिलीजियंस की बात करें तो न्यूजीलैंड में ईसाई धर्म सबसे प्रमुख धर्म है। न्यूजीलैंड में लगभग सैंतीस प्रतिशत लोग ईसाई धर्म को मानते हैं और यहाँ पर सबसे बड़ा तबका अड़तालीस प्रतिशत लोग कोई धर्म को नहीं मानते। यहाँ की कल्चर की बात करें तो प्रारंभिक माओरियों ने एक बड़े और अधिक विविध वातावरण से जुड़ी चुनौतियों के अनुरूप ट्रॉपिक आधारित और पूर्व पोलिनेशियन संस्कृति को यहाँ पर अनुकूल बनाया था। इस संस्कृति में सामाजिक संगठन काफ़ी हद तक परिवारों के साथ सांप्रदायिक थे। फिर इसके बाद ब्रिटिशर्स और आयरिश लोगों ने यहाँ पर आकर माओरियों के साथ मिलकर संस्कृति में काफ़ी बदलाव किए। आज भी Auckland में पासिफिका नामक त्यौहार मनाया जाता है, जो दुनिया में सबसे बड़े पॉलिनेशियन त्योहारों में से एक है। न्यूजीलैंड एक डेवलप्ड कंट्री है। इसकी हाई रैंक है क्वालिटी ऑफ लाइफ में, एजुकेशंस में, प्रोटेक्शन ऑफ सिविल लिबर्टीज़ में, गवर्नमेंट ट्रांसपेरेंसी में और आर्थिक स्वतंत्रता में। ये विश्व स्तर पर एक अच्छी रैंक रखते हैं। 1980 के दशक के दौरान न्यूजीलैंड ने बड़े आर्थिक बदलाव किए थे, जिसमें इसे संरक्षणवादी से मुक्त मुक्त व्यापार अर्थव्यवस्था में बदल दिया था। यहाँ की इकोनॉमी में सर्विसेज का बहुत बड़ा हाथ है। इसके बाद औद्योगिक क्षेत्र और कृषि और अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन राजस्व एक महत्वपूर्ण स्रोत है। यहाँ के वर्तमान गवर्नमेंट की बात करें तो इस समय यूनिटरी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की सरकार है। ये लोग भी कॉमनवेल्थ का हिस्सा हैं, इसीलिए ये एलिज़ाबेथ द्वितीय को अपनी रानी मानते हैं। इस समय न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर जेसिंडा अर्डन हैं। यहाँ के लेजिस्लेचर को पार्लियामेंट या हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं। इस देश की इकोनॉमी की बात करें तो यहाँ पे जीडीपी 208 बिलियन डॉलर और पर कैपिटा इनकम इकतालीस हज़ार दो सौ छाछठ डॉलर है और यहाँ पर करेंसी न्यूजीलैंड डॉलर यूज़ होती है। दुनिया भर में न्यूजीलैंड की पहचान एक स्टेबल और वेल गवर्न्ड कंट्रीज़ में होती है।
गवर्नमेंट ट्रांसपेरेंसी में यह विश्व में पहला स्थान रखते हैं और स्ट्रेंथ ऑफ डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस में चौथा स्थान रखते हैं। इस देश के ज्योग्राफी की बात करें तो ये देश centre of the water hemisphere के बहुत नज़दीक है। इस देश के दो मुख्य आइलैंड है और 600 छोटे छोटे आइलैंड है। दो मुख्य आइलैंड में से एक नॉर्दर्न आइलैंड है और एक सदर्न आइलैंड है। इसके बीच के जल संधि को कुक जल संधि कहते हैं, जो 22 किलोमीटर चौड़ा है। न्यूजीलैंड के सदर्न आइलैंड में एक लैंडस्लाइड है। इसकी लंबाई दक्षिणी alps द्वारा विभाजित होती है, जो 3000 मीटर से अधिक है। इसमें 18 छोटे बड़ी चोटियाँ हैं, जिसमें सबसे बड़ी चोटी माउंट कुक है, जिसकी ऊंचाई 3724 मीटर है। प्रशांत और इंडो ऑस्ट्रेलियाई प्लेट्स के बीच उपस्थित न्यूजीलैंड जीलैंडिया का हिस्सा है। अभी हाल ही में जीलैंडिया को आठवां महाद्वीप घोषित किया गया है। इस पर हमने एक वीडियो अलग से बनाया है, जिसे आप देख सकते हैं। ये जी लैंड जी लैंडिया जो गोंडवानन सुपर कॉन्टिनेंट से अलग होने के बाद धीरे धीरे जलमग्न हो गया था, इसे जी लैंडिया नाम दिया गया है और हाल ही में इसे आठवां महाद्वीप भी घोषित किया गया है। इस देश की क्लाइमेट की बात करें तो South Island के वेस्ट कोस्ट पर मध्य ओटागो में लगभग अर्धशुष्क और अंतर्देशीय कैंटरबरी के मैकेंजी बेसिन और नॉर्थलैंड में उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में स्थितियाँ तेज़ी से बदलती रहती हैं और लगभग वर्ष भर सर्दी का मौसम बना रहता है। न्यूजीलैंड के बायोडायवर्सिटी की बात की जाए तो मनुष्यों के आगमन से पहले यहाँ पर 80 प्रतिशत भूमि जंगल से कवर थे और सिर्फ उच्च अल्पाइन, गीला, बंजर भूमि और ज्वालामुखी वाले क्षेत्र ही बिना पेड़ों के थे। इस देश में पौधों की 1944 प्रजातियाँ हैं। यहाँ पर कवकों की भी प्रजातियाँ लगभग 2300 से ज़्यादा पाई जाती हैं। न्यूजीलैंड में उपस्थित जीवों में बयासी प्रतिशत जीव स्थानिक हैं, यानी यहीं के हैं। न्यूजीलैंड में बहुत सारी छोटी छोटी नदियाँ हैं, जिसमें से मेन नदी वाइकाटो है, जिसकी लंबाई 425 किलोमीटर है। उसके बाद क्लूथा है, जिसकी लंबाई 322 किलोमीटर है। इस देश के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो इस देश में ग्रॉस एनर्जी सप्लाई का लगभग 40 प्रतिशत रिन्यूएबल एनर्जी से जनरेट होता है। देश की अधिकांश बिजली की आपूर्ति जल विद्युत से उत्पन्न होती है, जिसमें डैम जो वाइकाटो, वाताकी, क्लूथा नदियों के साथ साथ मनापुरी की नदियों पर बड़ी परियोजनाएँ बनी हुई हैं।
और नॉर्दर्न आइलैंड पर टूपो ज्वालामुखी क्षेत्र में स्थित कई बड़े स्टेशन के साथ साथ भूतापीय ऊर्जा भी बिजली का एक महत्वपूर्ण जनरेटर है। जनरेशन और रिटेल मार्केट की पाँच मुख्य कंपनियाँ Contact Energy, Genesis Energy, Mercury Energy, Meridian Energy और ट्रांसपावर यहाँ पर मौजूद है। यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर में सर्विस सेक्टर का एक बहुत बड़ा हाथ है। सो, ये थी पूरी जानकारी इस देश के बारे में। आई होप आपको न्यूजीलैंड के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.